अखिलेश की स्वामी प्रसाद को चेतावनी, ब्राह्मण समाज से समर्थन का आह्वान, सपा नेता की जुबान पर लगेगी लगाम।
सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने ब्राह्मण समाज पर सवाल उठाते हुए कहा कि जो लोग मेरी टिप्पणी का विरोध कर रहे हैं वो पंडित पुजारी लोग हैं, क्योंकि उन्हें डर है कि अगर मंदिरों में पूजा नहीं होगी तो हमारा धंधा खत्म हो जाएगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। हिंदू धर्म को लेकर स्वामी प्रसाद मौर्य के बयानों से उत्तर प्रदेश की राजनीति में बवाल मच गया है। बीजेपी नेता तो हमलावर हैं ही, Samajwadi Party के भीतर भी विरोध की आवाज तेज होती जा रही है। एक तरफ जहां Akhilesh Yadav इस मुद्दे पर बिल्कुल खामोश थे, वहीं अब NDA के जवाब में PDA का नारा देने वाली Samajwadi Party को एक बार फिर से ब्राह्मणों की याद आने लगी है। लोकसभा चुनाव से पहले Samajwadi Party अपने समीकरण दुरुस्त करने में जुट गई है। सपा ने PDA पिछड़ा Dalit अल्पसंख्यक का नारा दे रखा है। अब पार्टी अगड़ा को भी जोड़ने में जुट गई है। इसी कड़ी में सपा अब ब्राह्मण सम्मेलन आयोजित कर रही है। Akhilesh Yadav ने इसी कड़ी में महाब्राह्मण समाज से समर्थन मांगा है। Samajwadi Party के कार्यालय में हुई MahaBrahmin Mahapanchayat में Akhilesh Yadav शामिल हुए, जहां उन्होंने महाब्राह्मण समाज से 2024 लोकसभा चुनाव के लिए समर्थन मांगा। इस कार्यक्रम में Akhilesh Yadav मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए और Bharatiya Janata Party को सत्ता से हटाने के लिए साथ देने का आह्वान किया।
ब्राह्मण समाज से समर्थन का आह्वान।
Samajwadi Party कार्यालय पर रविवार को आयोजित हुई महापंचायत में Akhilesh Yadav शामिल हुए, जहां उन्होंने Bharatiya Janata Party पर जमकर निशाना साधा और भाजपा को हटाने के लिए ब्राह्मण समाज से समर्थन का आह्वान किया। इस बीच ब्राह्मण समाज के लोगों ने Akhilesh Yadav से बिना नाम लिए पिछले दिनों राम और रामचरितमानस पर उनके पार्टी के नेता द्वारा की गई टिप्पणी पर विरोध जताया, जिसका बिना नाम लिए Akhilesh Yadav ने कहा कि ऐसी चीजों पर पार्टी अंकुश लगाएगी। दरअसल आपको बता दें कि Samajwadi Party नेता और पूर्व मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य रामचरितमानस पर दिए बयान के बाद से चर्चा में बने हुए हैं। इस बीच सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने ब्राह्मण समाज पर भी सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि जो लोग मेरी टिप्पणी का विरोध कर रहे हैं वो पंडित पुजारी लोग हैं, क्योंकि उन्हें डर है कि अगर मंदिरों में पूजा नहीं होगी तो हमारा धंधा खत्म हो जाएगा।
मेरे इस बयान के बाद सभी पिछड़े वर्ग की महिलाएं मंदिर में आना बंद कर देंगी तो चढ़ावा बंद हो जाएगा और उनकी पेट पूजा बंद हो जाएगी, इसलिए वो पागलों की तरह भौंक रहे हैं। वहीं उन्होंने कहा कि ये मेरा निजी बयान है। आपको बता दें कि सपा नेता ने ये बयान रायबरेली दौरे पर दिया था। उन्होंने कहा था कि मेरे बयान का एक खास वर्ग विरोध कर रहा है क्योंकि उन्हें डर है कि उनका धंधा अंधेरे में चला जाएगा। रामचरितमानस की चौपाई में शूद्र और नारी को पशु के समान खड़ा कर दिया है।
Akhilesh Yadav ने दिया आश्वासन।
Akhilesh Yadav ने आश्वासन दिया कि ऐसी चीजों पर रोक लगाई जाएगी। साथ ही उन्होंने पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को नसीहत दी कि वो किसी भी धर्म और जाति को लेकर के कोई टिप्पणी ना करे। Akhilesh Yadav पहले भी अपनी पार्टी के नेताओं को जाति और धर्म को लेकर के किसी भी तरह की टिप्पणी से बचाने की हिदायत देते रहे हैं, लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य पर इसका कोई खास असर देखने को नहीं मिला है।
स्वामी प्रसाद मौर्य के बयानों से हिंदू वर्ग आक्रोशित।
सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने लगातार ब्राह्मणों और हिंदू समाज के खिलाफ बयान दिए हैं। हिंदू देवी देवताओं और धार्मिक ग्रंथ को निशाना बनाकर स्वामी प्रसाद मौर्य ने एक अलग ही माहौल बनाने का प्रयास किया है। ऐसा माना गया कि इससे सपा Dalit समाज को जोड़ने में कामयाब हो जाएगी। बद्रीनाथ धाम हो या रामचरितमानस विवाद हो या फिर राम मंदिर पर दिया गया बयान, स्वामी प्रसाद मौर्य के बयानों ने हिंदू वर्ग को आक्रोशित किया है। इसके अलावा साधु संतों को लेकर दिए गए उनके बयान से भी आक्रोश बढ़ा है। लोगों ने कहा कि स्वामी के बयानों से सपा को लगातार नुकसान हो रहा है। पार्टी को 2022 के विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ा नुकसान स्वामी प्रसाद के बयानों से हुआ है। दरअसल आपको बता दें कि स्वामी प्रसाद मौर्य आए दिन अपने बयानों को लेकर सुर्खियों में बने रहते हैं। रामचरितमानस से लेकर मां लक्ष्मी, आपको उनके बयानों के बारे में भी बताते हैं। दरअसल Samajwadi Party के नेता और एमएलसी एवं उत्तर प्रदेश के पूर्व मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने रामचरितमानस को लेकर विवादित बयान दिया था। मौर्य ने कहा था कि तुलसीदास रचित रामचरितमानस को प्रतिबंधित किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा,
जिस दकियानूसी साहित्य में पिछड़ों और दलितों को गाली दी गई है उसे प्रतिबंधित होना चाहिए।
इसके साथ ही उन्होंने बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर कहा कि ये बाबा भांग खाकर समाज का बेड़ा गर्क कर रहा है। Samajwadi Party के नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने एक समाचार चैनल से बातचीत में तुलसीदास रचित रामचरितमानस को लेकर कई विवादित बातें कही।
उन्होंने कहा,
कई करोड़ लोग ऐसे हैं जो रामचरितमानस को नहीं पढ़ते हैं। सब बकवास है जिसे तुलसीदास ने अपनी खुशी के लिए लिखा है। सरकार को संज्ञान में लेते हुए रामचरितमानस से उसके आपत्तिजनक अंश को बाहर कर देना चाहिए या फिर इस पूरी पुस्तक को ही बैन कर देना चाहिए।
आपको बता दें कि सिर्फ रामचरितमानस ही नहीं बल्कि स्वामी प्रसाद मौर्य के ऐसे कई बयान हैं जो विवादों में रह चुके हैं, वो भी आपको बताते हैं। दरअसल स्वामी प्रसाद मौर्य ने दीपोत्सव के अवसर पर अपनी पत्नी की पूजा व सम्मान करते हुए कहा कि
पूरे विश्व के प्रत्येक धर्म, जाति, नस्ल, रंग व देश में पैदा होने वाले बच्चे के दो हाथ, दो पैर, दो कान, दो आंख, दो छिंद्रों वाली नाक के साथ एक सिर, पेट व पीठ होती है। चार हाथ, आठ हाथ, दस हाथ, बीस हाथ व हजार हाथ वाला बच्चा आज तक पैदा नहीं हुआ, तो चार हाथ वाली लक्ष्मी कैसे पैदा हो सकती है? यदि आप लक्ष्मी देवी की पूजा करना ही चाहते हैं तो अपने घरवाली की पूजा व सम्मान करें जो सही मायने में देवी है, क्योंकि आपके घर परिवार का पालन पोषण, सुख समृद्धि, खान पान व देखभाल की जिम्मेदारी बहुत ही निष्ठा से निभाती है।
उन्होंने एक्स पर तस्वीरें भी पोस्ट की हैं जिसमें वो अपनी पत्नी को हार पहनाते हुए, टीका लगाते हुए और गिफ्ट देते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं एक तस्वीर में एक छोटा सा बच्चा तौलिए से उनकी पत्नी के पैर पोंछते हुए नजर आ रहा है। हिंदू धर्म को लेकर स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान से उत्तर प्रदेश की राजनीति में बवाल मच गया है। बीजेपी नेता तो हमलावर हैं ही, Samajwadi party से भी विरोध की आवाज तेज होती जा रही है, लेकिन उनके नेता Akhilesh Yadav इस मुद्दे पर बिल्कुल खामोश थे। बता दें कि हिंदू धर्म और ब्राह्मणों को लेकर स्वामी प्रसाद के लगातार तीखे बोल से सपा के ब्राह्मण नेता भी नाराज थे। बताया जाता है कि सपा के ब्राह्मण नेताओं ने अखिलेश के सामने पहले भी ये मुद्दा उठाया था, जिसके बाद सपा प्रमुख ने पार्टी के नेताओं को धर्म और जाति को लेकर किसी भी तरह की टिप्पणी से बचने की नसीहत दी थी। अब सपा प्रमुख की ताजा नसीहत स्वामी के बयानों पर कितना लगाम लगा पाएगी, ये देखने वाली बात होगी। अब देखना होगा कि ब्राह्मणों का साथ लेने के लिए जुटी Samajwadi party के इस कार्यक्रम में Akhilesh Yadav द्वारा दिए गए आश्वासन के बाद क्या स्वामी प्रसाद मौर्य धर्म, राम और भगवान पर अपनी टिप्पणियों से बाज आते हैं या आने वाले दिनों में और भी नए तर्क उनके सुनाई देंगे। इस रिपोर्ट में फिलहाल के लिए बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।